हम इस वीडियो में यह जानेंगे कि विश्रुतचरितम क्या है, इसमें किसकी कहानी है, राजा का क्या नाम था, वह कौन से देश पे राज करता था। तो यार इसमें जो है विश्रुतचरितम ना मैंने पॉइंट पॉइंट में लिख रखे हैं, बाकी बहुत सारे पॉइंट हैं। अब ऐसा तो नहीं है कि मैं आपको तुरंत लिख के दिखाऊं उसकी कहानी का सार, तो ये पहले से ही मैंने लिखा हुआ है। यदि आप कॉलेज के लिए या अपने टेक्स्ट पेपर के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप, मुझे नहीं लगता इससे बाहर कोई भी पॉइंट होंगे विश्रुतचरितम में। मैंने ये काफ़ी सारे पॉइंट लिखे हैं जो एक कहानी के तौर पे मैंने शायद मतलब सीरियल वाइज से लिखे हैं, तो आप इसे कहानी के तौर पे अगर सेम टू सेम लिख देंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। और यदि आप कॉलेज के प्रिपरेशन करें तो प्लीज़ इससे बाहर मत लिखिएगा, ये जितने पॉइंट मैं बताऊंगा उतने पॉइंट बहुत सही हैं। और तो चलिए शुरू करते हैं। Visrutcharitam, visrutcharitam में जो कहानी है ना वो दंडी के दस कुमार चरितम का अष्ट, अष्टम उच्छ्वास विश्रुत, विश्रुतचरितम के नाम से प्रसिद्ध है। कहने का मतलब है कि जो दस कुमार चरितम है ना उसका अष्ट आठवां भाग जो है उसे विश्रुतचरितम के नाम से जाना जाता है। इसमें कहानी है राजहंस नामक राजा की। राजहंस नामक एक मगध देश में पुष्पपुर नामक नगर में राजा महा बहुत महाप्रतापी राजा होता है। वह जो होता है ना उसके मतलब इसमें जो कहानी है दस कुमारों की है। दस कुमार चरितम का नाम इसलिए पड़ा क्योंकि जो राजा और मंत्री थे ना उन सभी के जो छोटे छोटे बेटे थे उनके उन सभी मिला के दस पुत्र थे। तो मगध देश के पुष्पपुर नामक नामक नगर में राजहंस नामक एक महाप्रतापी राजा राज करता था। दस कुमार चरितम में दस कुमारों को कथाओं का वर्णन किया गया है। दस कुमार चरितम में दस कुमारों की कथाओं का वर्णन किया गया है। और जो राजहंस नामक राजा था उसकी पत्नी का नाम वसुमती था। वह बहुत ही सुंदर थी और बहुत ही गुणवती थी, मतलब जानकार थी। एक बार राजहंस ने मालवराज मानसार पर आक्रमण किया। जो राजहंस था वह एक राजा पर आक्रमण किया और उसे पराजित कर लिया, मतलब उसके राज पर जीत हासिल कर ली। तब मालव राज जो था, जो हार गया था, मालव राज राजा का नाम है, मालव राज जो था वह शिव की, शंकर भगवान की उपासना करता है और उनसे दिव्य शक्ति का वरदान प्राप्त करता है। उसके बाद वह राजा राजहंस पर फिर से आक्रमण कर देता है। जब राजा पर आक्रमण कर देता है तो वह राजा हार जाता है और राजा हार जाता है तो अपने मंत्रियों के साथ वह कहीं जंगल दूर में विंध्या विंध्याटवी के आ, के आश्रम के लिए चला जाता है और वहाँ जंगल में रहता है। और कुछ दिनों बाद जो यहाँ उसे जो वसुमती होती है उसे एक पुत्र प्राप्त होता है। और उसी समय मान लो कि जो उनमें मंत्री थे, कई मंत्रियों के भी पुत्र प्राप्त होते हैं। तो जितने पुत्र प्राप्त हुए थे उनके टोटल संख्या थी दस। तभी इनका नाम पड़ा है विश्रुतचरितम में अष्टम भाग का कि दस कुमार चरितम। तो मंत्रियों की जब मृत्यु हो गई तो वो सारे बालक जो थे ना वो राजा के पास ही आ गए, क्योंकि राजा उसमें थोड़ा धनी वनी हुआ करते थे तो पालन पोषण अच्छा खासा कर लेते। तो जितने भी मंत्री थे उनके भी बेटे उन्हीं के घर पे आ गए थे। इन सभी राजकुमारों की संख्या कितनी थी? दस थी। तो ध्यान रखना, दस कुमार चरितम का नाम इसीलिए पड़ा क्योंकि कुमारों की संख्या दस थी दस थी। विश्रुत की कथा दस कुमार चरितम नामक भाग के अष्टमोच्छ्वास से आती है। सही बताया गया कि जो दस कुमार चरितम है विश्रुत चरितम के अष्टम भाग से लिया गया है। इसमें विश्रुत शेष कुमारों को अपनी यात्रा अनुभव बताता है। और इसमें कहानी क्या है कि जो विश्रुत होता है ना, वह जितने भी कुमार होते हैं से दस, उनको अपनी कहानी बताता है कि किस तरह की उस समय घटना घटी, राजा महाराजा किस तरह हारे, किस तरह जीत हासिल की। और जो विंध्याचल विंध्याचल का एक पर्वत है, वहाँ पे घूमते हुए विश्रुत को वह देखता है। एक बार विश्रुत जो होता है ना, वो घूम रहा होता है तो उसे देखता है कि एक छोटा सा बालक भूख प्यास से पीड़ित लगभग आठ वर्ष का एक बालक मिलता है उसे। आठ वर्ष के लगभग का एक बालक होता है जो उसे वहीं जंगल में मिलता है। और वह बताता है कि मेरा एक जो छोटा बालक होता है वह कहता है कि मेरा एक आश्रय वृद्ध कुएँ में गिर गया, यानी कि एक मेरे साथ जो वृद्ध व्यक्ति थे वो कुएँ में गिर गए हैं, वो स्वयं निकल नहीं सकते, तो आप चलिए उसे निकाल दीजिए। विश्रुत जल्दी से विश्रुत जल्दी से जाता है और वह लता की सहायता से उसे निकालता है और बांस की सहायता से उसे जल पिलाता है। जंगल में बांस होता है, किसी तरह से वह जाता है और बांस की सहायता से जल निकाल कर उनकी प्यास बुझाता है। फिर वह उन दोनों के बारे में पूछता है, क्योंकि भाई जंगल में अकेले घूम रहा होता है तो देखता है कि उनसे पूछ लेता है कि आप लोग यहाँ पे कैसे आए, कैसे पहुँचे, अपना अपनी घटना बताइए। फिर वृद्ध जो होता है बूढ़ा होता है छोटे बालक के साथ जो गिर जाता है बाल पानी में, उसे निकालता है तो वो बताता है कि यह बालक जो है विदर्भ का राजकुमार है। विदर्भ एक देश का नाम है, वहाँ पे वहाँ का ये राजकुमार है, भास्कर वर्मा है। राजकुमार का नाम होता है, जो छोटा बालक होता है उसका नाम होता है भास्कर वर्मा। इसका पितामह पुण्य वर्मा एक कुशल एवं गुण संपन्न प्रशासक था, किंतु इसका पिता अनंत वर्मा राजनीति से सर्वथा विमुख रह, रहने रहने रहते थे। जो राजकुमार था भास्कर वर्मा, उसका पिता जो अनंत वर्मा थे वो मतलब राजनीति से विमुख रहते, मतलब उनका राजनीति करने में मन नहीं लगता था, राजनीति करने में उनका मन नहीं लगता था। तो इसे ध्यान रखना कि राजनीति करने में उनका मन नहीं लगता।
रहता था। उस, उसकी इस विमुखता का और भोग विलासों के प्रति इसका आसक्ति का लाभ उठाकर अस्मक राज वसंत भान, जो कि विदर्भ शासन के अधीन रहने वाला एक सामंत था, वो उसका मन नहीं लगता, वो भोग विलास में डूबा हुआ था, इसलिए उसका राजनीति में मन नहीं लगता था, कारबार चलाने में, देश चलाने में मन नहीं लगता था। और उसे उसका लोग मिसयूज करने लगे अनंत वर्मा को और उसके मतलब मार दिया। जो भास्कर वर्मा था, उसके जो पिता था, जो छोटा बालक था, उसके पिता को मार दिया, इसलिए वो लोग जंगल में चले आए। उसके पिताजी को मार देते हैं अनंत वर्मा को। देखिए मोस्टली कहानी इसमें जो है ना यही है, और बाकी आप जितने भी कैरेक्टर हैं, अनंत वर्मा, पुण्य वर्मा, भास्कर वर्मा, असुरक्षित, विश्रुत, इन सब के बारे में आप पढ़ लीजिए और थोड़ा थोड़ा ऐड कर दीजिए। मेन कहानी जो अभी आप मैंने बताया यही है। इससे बाहर अगर पेपर में आप लिखते हैं कुछ मत लिखिए भाई, टाइम ख़राब होगा। जितना पेज मिलता है, जितना भी मैंने बताया, कम से कम आपका तीन पेज के लगभग हो जाएगा। मतलब एक पेज उसके साइड नीचे दो, साइड में तीन, और थोड़ा सा और मिलाएंगे आप जितने भी करेक्टर हैं थोड़े बहुत, तो उनके नाम को भी अगर मिला जुला के लिख देंगे तो आराम से चार पेज हो जाएगा, और इतना आपके पेपर के लिए बहुत है, इससे बाहर लिखने की ज़रूरत नहीं है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कर दीजिए और कमेंट कर दीजिए, जिससे अगली वीडियो आप तक तुरंत पहुंच जाए। Thank you.